अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर। और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R. Shah. वैश्विक संतुलन बदलना शुरू होगा, एक प्रिडिक्शन अभी कुछ हफ्तों पहले ही की गई है। और मई 15 मई 2021 को एक प्रिडिक्शन की गई थी कि युग परिवर्तन का समय यूएसए के लिए उसमें स्पष्ट रूप से बताया गया था कि अब धीरे-धीरे घटनाक्रम इस तरह से बनेगा कि यूएसए की सुपर पावर की जो इमेज है वर्ल्ड में, ये युग परिवर्तन का दशक जब खत्म होगा तब तक ये समाप्त हो चुकी होगी। 1980s के दशक में जो यूएसएसआर की हालत हुई थी, यही कुछ चीजें यूएसए के साथ घटित होने के लिए जा रही है। कई लोगों को जब वो प्रिडिक्शन की गई थी तब कल्पना से परे लग लगता था। वैश्विक संतुलन वाली प्रिडिक्शन में भी अभी भी लोग समझ नहीं पा रहे हैं। आज जो घटनाक्रम मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ, अगर वाकई में ये हो जाता है तो आप सोचिएगा कि जो बाइडेन साहब की ये कितनी बड़ी गलती होगी। अफ़गानिस्तान की गलती बहुत छोटी दिखेगी, इतनी बड़ी गलती करने के लिए जो बाइडेन अब जा रहे हैं। अब ये कैसे हुआ? तो ये सारा घटनाक्रम अभी भी चल ही रहा है यूएसए। वहाँ की जो पार्लियामेंट है वहाँ पे जो बाइडेन साहब एक प्रस्ताव लेकर आए हैं जहाँ पे यूएसए की गवर्नमेंट पब्लिक के लिए जो एक्सपेंसेस है उसे बढ़ाने की कोशिश में है और वहाँ पे पास करवाना पड़ता है। और दोनों में डेमोक्रेटिक पार्टी और रिपब्लिकन के 50-50 एग्जैक्ट 50-50 मेंबर्स हैं, तो कोई भी क्रॉस वोटिंग नहीं हो रही है और ये प्रस्ताव पास नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर ऐसा किया तो रिपब्लिकन पार्टी मतलब डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी को ये लगता है कि ये सरकार के पैसों की बर्बादी करके प्रजा को लाभ पहुँचा के फिर से सत्ता में आना चाहते हैं और विरोध पक्ष होने के नाते वो ये होने नहीं दे रहे हैं। बहुत लंबे समय से ये मामला अटका पड़ा हुआ है। अब कोई नहीं मान रहा है तो जो बाइडेन साहब ने रिपब्लिकन रिपब्लिकन पार्टी का नाक दबाने की कोशिश की है कि नाक दबाएँगे आपको मुँह खोलना पड़ेगा और हाँ बोलनी पड़ेगी।
तो एक सीधा घटनाक्रम ये हुआ है कि इसराइल अब अमेरिका की इंटरनल पॉलिटिक्स में एंट्री हुई है इसराइल की और इससे वैश्विक संतुलन किस तरह से बिगड़ेगा कि इसराइल को आयरन डोम एक टेक्नोलॉजी है कि जिसके कारण आसपास के इतने सारे मुस्लिम कंट्रीज़ है, कोई भी इसराइल के सामने आँख उठाने की हिम्मत नहीं कर रहा। अभी लास्ट टाइम भी जो हमास के इतने सारे मिसाइल अटैक्स हुए थे, इसराइल को कुछ नहीं हुआ था। ये उसका सबसे बड़ा रीज़न है अमेरिका की ये टेक्नोलॉजी जिसे आयरन डोम टेक्नोलॉजी कहते हैं। और इसके पीछे अमेरिका प्रति साल, हर एक साल एक अरब डॉलर के आसपास खर्च करता है। थोड़ा प्लस माइनस हो सकता है, लेकिन इतना इन्वेस्ट करता है। क्योंकि इसराइल ही मिडल ईस्ट में वो ताकत है जो मुस्लिम राष्ट्रों की जो हुक्मी जिसे कहते हैं, उसे चैलेंज करता है। और सालों से अमेरिका ये करता आ रहा है। और इसराइल की करीबियाँ रिपब्लिक रिपब्लिकन पार्टी के साथ ज़्यादा रही। बेंजामिन नेतन्याहू हो या फिर गवर देश की ही जो किसी एक पार्टी के साथ अगर होती है करीबिया तो वो रिपब्लिकन पार्टी के साथ ज़्यादा हुई। अब जो बाइडेन साहब ने ये मन बना लिया है कि अगर आप ये नहीं करते हैं, इस हमारे इस ठराव के साथ जो एग्रीमेंट वो पार्लियामेंट ने लाए हैं खर्च बढ़ाने के, उसके साथ एग्री नहीं करते हैं तो हम इसराइल को दी जाने वाली ये एक अरब डॉलर की फैसिलिटी बंद कर देंगे। अभी भी डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी ने तो सीधा कह दिया है कि आप ब्लैकमेल नहीं कर सकते, आपको जो करना हो वो कीजिए, हम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे। तो मामला यहाँ पे फंसा हुआ है। अब अगर ताव में आके, जोश में आके जो बाइडेन साहब ये गलती भी कर देते हैं कि इसराइल को आयरन डोम के लिए जितनी भी, क्योंकि इसराइल की जीडीपी मतलब उसका जो पूरा फाइनेंशियल बजट है वो भी इतना बड़ा नहीं है, तो एक अरब डॉलर उसके लिए बहुत बड़ी अमाउंट होती है। अगर ये बंद कर लेते हैं मतलब पूरा आयरन डोम का जो सिक्योरिटी सिस्टम है वो फेल। फिर कोई भी एरा गेरा नथु गेरा मिसाइल अटैक से इसराइल के ऊपर हमला कर सकता है, इसराइल को नुकसान पहुँचा सकता है। अभी तक तो उसके पास अभेद सुरक्षा कवच था, वो नहीं रहेगा। तो इसराइल अगर मिडल ईस्ट में कमजोर पड़ जाता है, फिर देश तो बाजू पर रख दीजिए, आतंकवादी संगठनों के साथ लड़ते लड़ते भी इसके पसीने छूट जाएँगे, क्योंकि जो डिफेंस है वो ही अगर कमजोर हो गया तो खाली अटैक से तो बाजी जीती नहीं जा सकती। डिफेंस इतना मजबूत था इसलिए इसराइल इतना एग्रेसिव हो रहा था।
तो अगर ये डिसीज़न जो बाइडेन साहब ले लेते हैं, आप देखिए कि वैश्विक संतुलन में बदलाव की कितनी घटनाएँ अचानक से एक के बाद एक बनने के लिए जा रही है। ये अब कल्पना से परे था कि बात थी इंटरनल पॉलिटिक्स की, यूएसए की, दो पार्टियों के बीच में ठनी हुई थी और उसमें मुद्दा लाके ये खड़ा कर दिया। अफ़गानिस्तान में से सेना वापस बुलाने का जो क्विक डिसीज़न था, उसके बाद जो हुआ पूरी अफ़गानिस्तान की जनता भुगत रही है। और अगर ये डिसीज़न ले लेते हैं कि आप नहीं मान रहे हो, हम ये कैंसिल कर लेते हैं, तो दूसरी बारी अब इसराइल की जनता की आएगी। वैश्विक संतुलन में इसे बदलाव न कहे तो क्या कहेंगे? युग परिवर्तन का दशक क्यों है? अब एक एक घटनाक्रम के साथ इसे समझते जाइए। चीजें बहुत तेजी से बदल रही है, लेकिन ये जानना जरूरी था। महादेव करे ये न ही हो, क्योंकि वाकई में अगर ये डिसीजन जो बाइडेन साहब ले लेते हैं तो ये अफ़गानिस्तान से भी बड़ी गलती होगी, क्योंकि ये मिड, पूरे मिडल ईस्ट को खोल के रख देगा। मिडल ईस्ट में सबसे प्रभावशाली देश को सबसे कमजोर देश बनाने पे का मुख्य कारण ये ताज भी जो बाइडेन साहब के सर के ऊपर ही सजेगा। अगर ये डिसीजन वो ले लेते हैं, वाकई में ब्लैकमेल करने के लिए स्टेटमेंट बोल रहे हैं तब तक तो ठीक है, लेकिन भाई बाइडेन है, कुछ भी कर सकते हैं। अगर वाकई में ये कर दिया तो आप सोचिए कि मिडल ईस्ट में सिचुएशन क्या रहेगी। फिर यकीन मानिए दोहा हो, कतर हो, मतलब कहीं पे भी आप गल्फ कंट्रीज में हो, फिर वहाँ पे सिक्योरिटी नाम की चीज़ें बहुत बड़े खतरे में आने वाली है, आने वाले कुछ ही साल में। और फिर सीधा अंदेशा ये भी हो सकता है कि इसराइल चीन के साथ चला जाए, क्वाइट पॉसिबल, क्योंकि इसराइल भी फिर छोड़ेगा नहीं अमेरिका को। अगर उसके नागरिकों के ऊपर आन पड़ेगी तो वो सीधा अमेरिका के दुश्मन के साथ ही हाथ मिला लेगा। अगर ये घटनाक्रम होता है तो सोचिए कि वैश्विक संतुलन में कितना बड़ा बदलाव आने के लिए जा रहा है। इंटरनल पॉलिटिक्स की आपके देश के अंदर की बात है और उसे अपना मोटिव सिद्ध करने के लिए आप किसी देश को और उसकी पूरी जनता को घसीट के लेके आ रहे हैं ब्लैकमेलिंग के संदर्भ में। महादेव करे कि सद्बुद्धि हो और ये चीजें न ही हो, अदरवाइज फिर मिडल ईस्ट के लिए और इसराइल की जनता के लिए बहुत बुरे दिन आने वाले हैं। तो क्यों ना इसे युग परिवर्तन का समय कहा जाए, क्यों ना इसे वैश्विक संतुलन का बदलाव शुरू हो गया है ये ऐसा कहा जाए। दोनों सारी की सारी प्रिडिक्शंस देखिएगा, आपको धीरे धीरे जैसे जैसे आज दोपहर को भी एक प्रिडिक्शन की गई है 2022 इंडिया एंड वर्ल्ड, समय बीतता जाएगा, आप देखेंगे कि उसमें से कई सारी चीज़ें टू द पॉइंट ही आपको मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए। उसके बाद तीन ऑप्शंस आएँगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं, स्वागत है आपका। व्हाट्सअप नंबर थंबनेल में दिया हुआ है, कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएँगे। <clears throat> अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स व्हाट्सअप नंबर nine seven one four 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 three one one zero उसके ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहां पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहां पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।